Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं ज्योग्राफी के लेसन। आज से आपकी ज्योग्राफी की लेसन यहाँ पे स्टार्ट हो रही है। यहाँ पे मैं एनसीईआरटी को पूरा कवर करूँगी, सिक्स टू ट्वेल्व तक की एनसीईआरटी को, लेकिन एक अलग तरीके से। मैं बुक से नहीं आपको पढ़ाने वाली हूँ। बुक में जो भी आपके टॉपिक्स हैं ना, उसको मैं यहाँ पे मैप या फिर डायग्राम के थ्रू बना बताने वाली हूँ। इससे क्या होगा कि कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे और ईजी होगा आपको समझने में, और कम शब्दों में ज़्यादा मैं आपको समझा भी पाऊँगी। ठीक है, आई होप कि आप लोग के पास एनसीईआरटी की बुक हो। अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, मैं यहाँ पे आपको मेंशन भी कर दूँगी इस चैप्टर से नहीं, क्योंकि ये एकदम बेसिक है। सबसे पहले हम लोग इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ के बारे में देखेंगे यहाँ पे, और जैसे जैसे मैं आगे टॉपिक लेकर आऊँगी आपको बताते जाऊँगी कि किस बुक से मैं ये टॉपिक ले रही हूँ और कहाँ से कितना यहाँ पे मैं पढ़ाऊँगी, जिससे कि अगर आप लोग के पास किताबें होंगी तो आप लोग उससे कोरिलेट कर पाओगे। अगर आपके पास एनसीईआरटी की कोई भी हार्ड कॉपी नहीं है, सॉफ्ट कॉपी भी नहीं है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस भी सॉल्व कराऊंगी जो UPSC के प्रीलिम्स में आए हुए हैं, और कुछ स्टैटिक क्वेश्चंस भी मैं यहाँ पे सॉल्व कराऊंगी। तो सारी चीज़ें आपकी एक साथ चलते जाएगी, तो आप लोग इस सीरीज़ को फॉलो कर सकते हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी ज्योग्राफी की फर्स्ट लेसन, जो कि सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि हमारी अर्थ कैसी है, हमारे अर्थ की स्ट्रक्चर कैसी है, और वो भी इंटरनल स्ट्रक्चर। तो स्टार्ट करते हैं internal structure of the earth के साथ। तो सबसे बेसिक से समझिए आप लोग, हमारी अर्थ में आपको देखने को मिलेगा कि हमारी अर्थ इतनी राउंड नहीं है। अब ये फिगर जब बनाई जाती है तो बिल्कुल सर्किल के जैसा राउंड बनाई जाती है, बट हमारे जो अर्थ का शेप है वो आपको कुछ स्फेरिकल टाइप में देखने को मिलेगा। और स्फेरिकल में भी ऐसा कहा जाता है कि बीच से यानी कि मिडल से कुछ बल्चेस टाइप की है। इट मीन्स कि थोड़ी उठी उठी टाइप की जो है हमारी यहाँ पे अर्थ की सरफेस है। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग इसकी इंटरनल देखेंगे, जैसे जिस धरती पे हम लोग रहते हैं उसके अंदर कैसा स्ट्रक्चर है उसके बारे में समझेंगे। तो सबसे ऊपरी वाली स्ट्रक्चर जिसमें कि हम लोग चलते हैं रहते हैं उसको क्रस्ट कहते हैं। ठीक है, इसके अंदर आप आओगे तो ये जो रेड वाली सेक्शन है इसको मेंटल कहते हैं। इसके अंदर आप आओगे तो यहाँ पे आप लोग देखो इसे आउटर कोर कहते हैं। ठीक है, एक सेकेंड, हाँ ये वाली समझिए, ये आउटर कोर है ऑरेंज वाली, लेकिन इसके अंदर आप आओगे तो ये आपको देखने को मिलेगा ये इनर कोर, कोर है येलो वाली। ठीक है, तो एक एक करके समझ लिए, ये ब्लैक वाली क्या है, गोल्ड है, क्रस्ट है, और उसके बाद आपको ये रेड वाली क्या है, मेंटल है, ऑरेंज वाली आउटर कोर, और इनर में जो आपका येलो है ये है इनर कोर। लेकिन इसमें आप लोग देखो कि लिथोस्फेयर, आप लोग जो लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर पढ़े होंगे तो उसमें भी आप लोग को देखने को मिला होगा लिथोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर। तो लिथोस्फेयर कहने का मतलब है कि हम लोग यहाँ पे फर्दर फर्दर जब इसको बाइफर्केट करेंगे, यहाँ पे कोर को बाइफर्केट किया गया है, आउटर कोर और इनर कोर। इसी की तरह आप क्रस्ट और मेंटल को भी बाइफर्केट कर सकते हो। जैसे क्रस्ट तो जो ऊपर वाली सतह है उसे हम क्रस्ट कहते हैं, लेकिन मेंटल भी हमारा अपर मेंटल और लोअर मेंटल होता है। तो अपर मेंटल ये रेड वाला आप देख सकते हो, लोअर मेंटल ये आपका ऑरेंज वाला है।
फिर आउटर कोर है, ये आपका येलो वाला, और ये जो आपको लाइट ग्रीन में देखने को मिल रहा है ये इनर कोर है। अब इसमें समझने वाली बात ये है कि आउटर कोर, आउटर कोर आपका लिक्विड फॉर्म में है और इनर कोर आपका सॉलिड फॉर्म में है। ये काफ़ी कंफ्यूजिंग सी है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि ये थोड़ी लिक्विड फॉर्म में है और ये आपका सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है। अब हम लोग बात कर रहे थे लिथोस्फेयर। तो लिथोस्फेयर आप लोग देख सकते हो कि जो हम लोग हमारी क्रस्ट है ये ब्लैक वाली, और जो ये मरून वाली स्ट्रिप है ये हमारा क्या हो गया, आउटर कोर। इट मीन्स कि crust plus outer, sorry mantle, outer mantle. तो क्रस्ट प्लस आउटर मेंटल अगर हम लोग इसको ज्वाइन करें तो ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है लिथोस्फेयर, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो गया। अब आते हैं फर्दर, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ये देखिए ये तो हमारी अर्थ है। अब इसी को हम लोग इस स्ट्रक्चर में देखेंगे। तो आप लोग ये मत सोचना कि मैम अचानक से ये कैसे आप दिखा रहे हो, ये क्या है। देखिए ये गोल सा है, पूरी हमारी अर्थ की स्ट्रक्चर है। इसका हम लोग एक भाग यहाँ से ऐसे कट करेंगे और इसको अब हम लोग स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। अब इसमें आप लोग देखो कि इसी चीज़ को यहाँ पे दिखाया गया है, ये क्रस्ट है, ये अपर मेंटल है, ये लोअर मेंटल है, ये आउटर कोर है, ये इनर कोर है, फाइन। अब इसी में आपको लेयर भी दिखाया जाता है। ये आप लोग देख सकते हो कि ये हमारी क्या होती है, अपर मेंटल और साथ ही साथ क्रस्ट मिलाकर इसको लिथोस्फेयर कहते हैं। इसके ऊपर आप आओगे तो ये ट्रोपोस्फेयर है, इसके ऊपर चलेंगे तो ये स्ट्रेटोस्फेयर है, उसके ऊपर मेसोस्फेयर है, उसके ऊपर थर्मोस्फेयर है और उसके ऊपर एक्सोस्फेयर है, ठीक है। तो ये लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर में आपने देखा होगा। अब आगे आइए, इसमें देखिए, इसमें हम लोग देखेंगे और भी ज़्यादा डिटेल में और थोड़ा हम लोग इसको बाइफर्केट करेंगे। जब और ज़्यादा बाइफर्केट करेंगे तो ये हमें समझ में आएगा कि क्रस्ट है और क्रस्ट में आप लोग को देखने को मिलेगा कि ये वाली, ठीक है, ये वाली पोर्शन जो है हमारा पूरा पहाड़ भी जो आपको दिख रहा है ये क्रस्ट है, ठीक है, क्रस्ट इसे कहेंगे। इसके ऊपर आप लोग देखो कि क्रस्ट है और साथ ही साथ यहाँ पे आपका ओशन भी देखने को मिल रहा है। तो क्रस्ट की थिकनेस कितनी है, तो क्रस्ट की थिकनेस आपको अप टू हंड्रेड किलोमीटर तक देखने को मिलेगा, फाइन। अब यहाँ पे आप लोग देखो कि क्रस्ट के नीचे आपका क्या आ जाता है, ये मेंटल आता है और मेंटल में भी ये अपर मेंटल है, ठीक है, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक लेकर आपका मेंटल है। तो यहाँ पे आपको अपर मेंटल देखने को मिलेगा। अब इसमें भी मेंटल में आप बाइफर्केट करोगे तो एक और लेयर आपको देखने को मिलेगा जिसको हम लोग एस्थेनोस्फेयर कहते हैं, ठीक है। इसके आगे अगर आप आओगे तो यहाँ पे आपको कोर है <clears throat> जो कि आउटर कोर लिक्विड है और इनर कोर सॉलिड है। तो यहाँ पे अगर मेंटल की हम लोग यहाँ पे आ, बात करें तो ये आप लोग जानते हो कि अपर मेंटल और क्रस्ट को मिलाकर क्या होता है, लिथोस्फेयर होता है, ठीक है। कोर की अगर हम लोग बात करें तो लिक्विड कोर का डिस्टेंस कितना है, तो ये आपको देखने को मिलेगा थिकनेस 2900 किलोमीटर है। वही आप और नीचे जाओगे तो सॉलिड का कितना है, तो सॉलिड का थिकनेस आपको देखने को मिलेगा 5100 किलोमीटर, फाइन। अब आप लोग देखो कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि इससे और भी नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे जो पॉइंट होगा सॉलिड कोर का वो है 6378 किलोमीटर। तो ये थोड़ा आपको थोड़ा बहुत जो है, ये थिकनेस है उसको आपको ध्यान रखना है, रट्टा कुछ भी नहीं मारना, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं हम लोग और बाइफर्केट करते हैं इंटीरियर ऑफ अर्थ को। तो यहाँ पे आप लोग थिकनेस देख रहे हो। सबसे पहले क्रस्ट में आते हैं। अब हम लोग क्रस्ट में आप लोग देखोगे कि दो तरीके का होता है, एक होता है हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट और दूसरा होता है ओशनिक क्रस्ट। धीरे धीरे इन सब के बारे में डिटेल में समझेंगे, बट अभी आप लोग समझिए कि क्या है। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है, जैसे कि आप लोग पहाड़ पर्वत ये सारी चीज़ें देखते हो तो ये एक कॉन्टिनेंट है। और ओशनिक क्रस्ट होता है जो आप लोग ओशन देखते हो, जैसे कि अटलांटिक ओशन हो गया, पैसिफिक ओशन हो गया, इंडियन ओशन हो गया, तो ये सब महासागर है, तो वो भी एक क्रस्ट है। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये लिथोस्फेयर है। लिथोस्फेयर में आपका क्रस्ट भी आता है, अपर मेंटल भी आता है। तो ये लिथोस्फेयर में आपको देखने को मिलेगा कि दोनों आपको देखने को मिल रहा है कि ये तो आपका कॉन्टिनेंटल क्रस्ट हो गया और यहाँ पे नीचे ओशनिक क्रस्ट है। जब आप लोग समुद्र देखते हो ना, तो समुद्र के नीचे भी आप लोग जाते हो तो एक सी बेड कहते हो उसको। सी बेड भी क्या है, सी बेड आपका जो है ना एक ज़मीन का ही टुकड़ा है जिसको सी बेड कहते हैं। अब इसके ऊपर पानी भर गया तो वो ओशन कहला गया, है कि नहीं। तो यही चीज़ें हैं यहाँ पे। अब इन दोनों को मिलाकर इसका जो डिस्टेंस है वो 100 किलोमीटर तक है। और उसके नीचे आप जाओगे तो एस्थेनोस्फेयर आता है। ये पार्शियली मोल्टन एस्थेनोस्फेयर है। ये एस्थेनोस्फेयर आपको थोड़ा लिक्विड वाला स्टेज देखने को मिलेगा। जब वोल्केनिक इरप्शन होता है तो वोल्केनिक इरप्शन में जो मैग्मा निकल कर आता है, जब मैग्मा आपके अर्थ के अंदर होता है तो वो मैग्मा कहलाता है, लेकिन जब वो अर्थ के जैसे ही बाहर आता है ना तो वो उसको लावा कहते हैं। तो जब भी आप सुनते हो कि वोल्केनिक इरप्शन हुआ है तो उसमें लावा निकला है, है कि नहीं? कभी ये तो नहीं कहते हो ना कि मैग्मा निकल गया। <laughs> मैग्मा अंदर होता है, ठीक है। तो मैग्मा कहाँ पाया जाता है? मैग्मा ये एस्थेनोस्फेयर लेयर में पाया जाता है। ये भी समझ में आ गया। तो ये एस्थेनोस्फेयर लेयर है और ये कहाँ है? ये मेंटल में है, अपर मेंटल में। और यहाँ पे क्या पाया जाता है? मैग्मा पाया जाता है, ठीक है। अब नीचे आते हैं, ये है सॉलिड एस्थेनोस्फेयर, उसके बाद आता है मेंटल ट्रांजिशन, उसके बाद आता है लोअर मेंटल, और फिर है आउटर, ये आपका मोल्टन जो कोर है, और फिर है इनर सॉलिड कोर। तो इतना बाइफर्केट किया गया मेंटल को। तो मेंटल में भी आप समझ गए अपर मेंटल है, उसके बाद पार्शियली जो लिक्विड मेंटल है। अब ऐसा भी कहा जाता है कि एस्थेनोस्फेयर कैसा नेचर का है, तो ये लिक्विड नेचर का है। ये ऐसा लिक्विड है कि इसके ऊपर जो हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है ना, ये प्लेट जो है वो आपका तैर रहा है। इसलिए आप देखते हो कि हम लोग किस प्लेट में है, तो इंडियन प्लेट में है, और ये इंडियन प्लेट भी तैरते रहता है। और जब ये तैरता है और जब एक प्लेट दूसरे प्लेट से टकराते हैं, जैसे यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट टकराते हैं, तो आपको देखने को मिलेगा कि अर्थक्वेक आता है, ठीक है। तो वो आगे फर्दर हमारा कॉन्सेप्ट है, इसको देखेंगे। बट ये ध्यान रखिएगा कि हम लोग जिस भी अर्थ में है, जो भी प्लानट में है, तो वहाँ पे जो भी हम लोग प्लेट में है वो प्लेट मूव कर रहा है, और वो प्लेट कहाँ मूव कर रहा है, तो एस्थेनोस्फेयर के ऊपर मूव कर रहा है, क्योंकि एस्थेनोस्फेयर एक ऐसा लेयर है जहाँ पे ये लिक्विड है, पार्शियली लिक्विड है, पूरी तरीके से पानी नहीं है, थोड़ी सी ये पानी है। क्योंकि आप समझो कि जब लावा ऊपर निकल कर आता है, फट के आता है वोल्केनो के साथ, तो वो विस्कस इन नेचर होता है, थोड़ा चिपचिपा होता है। कुछ समय के बाद जो है वो अपना एक सॉलिड स्टेट ले लेता है, जिससे कि आप देखते हो कि बहुत तरीके के पत्थर बन जाते हैं, रॉक्स हम लोग कहते हैं।
उसके बाद आता है ये सॉलिड। सॉलिड एस्थेनोस्फेयर भी होता है नीचे, उसके ऊपर थोड़ा पार्शियली लिक्विड एस्थेनोस्फेयर होता है। फिर मेंटल ट्रांजिशन है, फिर लोअर मेंटल है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो होता है ना, इसमें क्या-क्या होते हैं। ये आपका दो चीज़ से मिलके बना होता है, सिलिकॉन और एल्युमिनियम, जिसको हम लोग प्यार से इसका निक नेम रखा गया है सियाल, ये तो आप समझ गए। उसके बाद आप देखो जो ओशनिक क्रस्ट होता है ना, उसको हम लोग सीमा कहते हैं, और ये निकनेम है सीमा, इट मीन्स कि यहाँ पे सिलिकॉन और मैग्नीशियम। फाइन। अब आप लोग ऐसे भी पढ़ते हो कि जो क्रस्ट है वो आपका कॉन्स्टिट्यूट है सियाल का, ठीक है, जो मेंटल है वो कॉन्स्टिट्यूट है सीमा का, और साथ ही साथ आप देखो कि जो आपका कोर है उसमें आपको नीफे देखने को मिलेगा। तो नीफे क्या है, आयरन और निकल है, ठीक है। तो ये निकल हो गया, ये आयरन हो गया। और मेंटल में आपको क्या देखने को मिलेगा, ये सिलिकॉन है, ये मैग्नीशियम है। लेकिन ये आपका मेंटल कहाँ पे, मेंटल को बाइफर्केट किया गया है। तो मेंटल आपका जब स्टार्ट होता है ये ओशनिक क्रस्ट, ये ओशनिक क्रस्ट में ही सीमा होता है और मेंटल में भी आपको सीमा ही देखने को मिलेगा, ठीक है। अब ये और भी इसको थोड़ा और बाइफर्केट करते हैं। अब यहाँ पे आप लोग देखो कि क्रस्ट आप समझ गए दो तरीके का होता है, continental crust, oceanic crust. Mantle तीन तरीके का होता है, अपर मेंटल, ट्रांजिशन मेंटल और लोअर मेंटल। कोर दो तरीके का होता है, लिक्विड और सॉलिड, ठीक है। अब आगे आते हैं, यहाँ समझते हैं हम लोग डिसकंटिन्यूटी। अब ये डिसकंटिन्यूटी क्या होता है? डिसकंटिन्यूटी आप लोग देखते हो कि जब एक लेयर से हम लोग दूसरे लेयर में जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं इस लेयर की कंटिन्यूटी जो है वो ब्रेक होती है, यानी कि एक जैसा आपको नहीं देखने को मिलता है। यहाँ पे कुछ अलग कॉन्स्टिट्यूट है, इसकी नेचर, इसकी प्रॉपर्टी ये अलग है। तो यहाँ पे क्या हो गया कि डिसकंटिन्यू हो गया, ठीक है। जैसे आप लोग देखते हो कि ईस्टर्न घाट से वेस्टर्न घाट आप जाते हो तो यहाँ पे भी आपको डिसकंटिन्यू देखने को मिलता है, क्योंकि वेस्टर्न घाट की प्रॉपर्टी अलग है, ईस्टर्न घाट की प्रॉपर्टी अलग है, कुछ ना कुछ अलग होता है। तो वैसे ही हम लोग क्रस्ट से जब, जब मेंटल में जाते हैं, मेंटल से जब हम लोग कोर में जाते हैं तो वहाँ पे आपको डिसकंटिन्यूटी देखने को मिलेगा। और जब लेयर इतना ज़्यादा बाइफर्केट किया गया है कि क्रस्ट, क्रस्ट, क्रस्ट से जब हम लोग अपर मेंटल में जाते हैं तो भी आपको डिसकंटिन्यूटी देखने को मिलेगा, अपर मेंटल से लोअर मेंटल में आते हैं तो भी डिसकंटिन्यूटी है, लोअर मेंटल से अपर कोर में आते हैं तो डिसकंटिन्यूटी है, अपर कोर से लोअर कोर में आते हैं तो डिसकंटिन्यूटी है। अब इसको आपको याद करना है कि कौन-कौन सी कंटिन्यूटी कहाँ है, किसके बीच में है, क्योंकि ये कई बार क्वेश्चंस आपका पूछा जाता है। तो क्रस्ट में क्या-क्या है, सियाल है, फाइन। अब ये आप देखो अपर मेंटल और लोअर मेंटल में क्या है, ये सीमा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सियाल है क्रस्ट में, ठीक है, सीमा है। नीचे भी आप लोग देख लो ये नीफे है, आउटर कोर और इनर कोर में नीफे है। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। इससे पहले जो मैं यहाँ पे आपको दिखाई हूँ ये वाली पिक, यहाँ पे ओशनिक क्रस्ट में सीमा लिख दिया है, ठीक है। तो ये देखिए ओशनिक क्रस्ट है, क्योंकि क्रस्ट को बाइफर्केट किया गया है तो ओशनिक क्रस्ट बहुत पतला सा लेयर होता है, ये लोअर लेयर होता है, तो कहीं ना कहीं ये मेंटल के साथ टच करता है बाउंड्री, तो इसलिए इसको यहाँ लिख दिया गया है। लेकिन एक्चुअली अगर लिखना चाहिए तो ये मेंटल वाले एरिया में ही लिखना चाहिए था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे लिख दिया है तो ये कन्फ्यूज़ मत होइएगा कि सीमा क्रस्ट में आता है, नहीं, सीमा आपका मेंटल में आता है। ये चीज़ों को आप लोगों को कन्फ्यूज़ नहीं होना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए।
बाकी फिर कभी कंफ्यूज नहीं होइएगा। अब यहाँ पे देखिए कि जो हमारा क्रस्ट है उसमें क्या है कि यहाँ पे आपका सबसे स्टार्टिंग में कॉनराड डिसकंटिन्यूटी है। जब हम लोग क्रस्ट से अपर मेंटल में आएंगे तो यहाँ पे जो डिसकंटिन्यूटी है इसको मोहो नाम दिया गया है। अब ये जो कॉनराड, मोहो, रेप्टिटी, ये सब कहाँ से ये नाम निकल कर आया है, तो ये नाम निकल कर आया है जोग्राफर के नाम से। जो जोग्राफर यहाँ पे इस चीज़ को फाइंड आउट किए हैं कि अच्छा यहाँ पे अपर क्रस्ट और अपर, लोअर क्रस्ट और अपर मेंटल के बीच में भी डिसकंटिन्यूटी है, तो जिस जोग्राफर ने इसको डिस्कवर किया उनके नाम पर ये डिसकंटिन्यूटी रखा गया, ठीक है। तो हर कोई, हर एक डिफरेंट जोग्राफर ने यहाँ पे डिसकंटिन्यूटी को फाइंड आउट किया है, डिस्कवर किया है, इसलिए यहाँ पे हर एक डिसकंटिन्यूटी में आपको अलग-अलग जोग्राफर का नाम देखने को मिलेगा। तो ये आप लोग समझ गए Conrad discontinuity. Then lower crust and upper mantle में क्या है, तो Moho discontinuity. Upper mantle lower mantle में क्या है, तो रेप्टिटी डिसकंटिन्यूटी। लोअर मेंटल और आउटर कोर में कौन है, तो यहाँ पे है गुटन्सबर्ग डिसकंटिन्यूटी। आउटर कोर और इनर कोर में कौन है, तो लेहमन डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। अब यहाँ पे आपको टोटल कितने डिसकंटिन्यूटी याद रखने हैं, फाइव डिसकंटिन्यूटी याद रखने हैं। आप किसी भी तरीके से कोड बनाकर आप लोग जो है इसको याद कर सकते हो। ये है C M R G L, इसमें आप लोग किसी भी तरीके से C M R G L, C M R G L, इसको बार बार बोलोगे तो आपको याद हो जाएगा। ये है कॉनराड, ये है Moho, Reptiti, Gutensberg, Lehmann. Conrad, Moho, Reptiti, Gutensberg, Lehmann, C M R G L, C M R G L. बार बार इस चीज़ को आप बोलोगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। फिर आप लोग कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। उसके बाद आप लोग को जो भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा, मैच दी फॉलोइंग पूछी जाती है, तो फिर आप लोग अपने हिसाब से C M R G L, C M R G L के, के थ्रू आप लोग देख लेना कि कहाँ पे कौन कौन सा आएगा। ओके, तो ये क्रस्ट में कौन सा है, कॉनराड डिसकंटिन्यूटी, यानी कि क्रस्ट का ये दिखाया गया ना कि जो सी वाला एरिया है क्रस्ट में कौन सा, जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है और जो ओशनिक क्रस्ट है उसके बीच में डिसकंटिन्यूटी कौन है, तो कॉनराड डिसकंटिन्यूटी है। लोअर क्रस्ट और अपर मेंटल में कौन है, तो मोहो है। अब मेंटल स्टार्ट हो रहा है तो इससे भी आप M for mantle, M for Moho start कर लिख सकते हो, ये याद कर सकते हो कि अपर मेंटल में M for mantle, M for Moho, ठीक है। अब ये अपर मेंटल लोअर मेंटल में क्या है, रेप्टिटी है। लोअर मेंटल और आउटर कोर में क्या है, गुटन्सबर्ग है। और आउटर कोर और इनर कोर में क्या है, तो लेमैन है। तो आप लोग को क्या याद रखना है, C M R G L, C M R G L, ठीक है। अब ये तो हो गया। एक और आता है mechanical मॉडल, कि आप लोग को इंटीरियर ऑफ अर्थ का mechanical मॉडल पूछा जाए तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से जो है ये पूछा जाता है, लैंग्वेज डिफरेंट हो जाती है एग्जाम का, जस्ट क्योंकि आपको ये क्वेश्चंस को डिफिकल्ट बनाने के लिए। तो जब mechanical मॉडल पूछा जाए ना, classifications of interior of earth, तो इसमें आप लोग को बताना है लिथोस्फेयर। लिथोस्फेयर में क्या आता है, क्रस्ट और अपर मेंटल। फिर आता है एस्थेनोस्फेयर, फिर आता है मेसोस्फेयर। तो मेसोस्फेयर में क्या आता है, मेसोस्फेयर में आपका जो पूरा मेंटल है ना, इसको हम लोग मेसोस्फेयर भी कहते हैं।
अपर मेंटल और लोअर मेंटल को मिला के मेसोस्फीयर, ठीक है। इसको मत भूलिएगा, ये एम फॉर मेंटल है, एम फॉर मेसोस्फीयर है, एम फॉर मोहो है, तो इस तरीके से याद कर सकते हैं। आउटर कोर और इनर कोर को हम लोग बैरोस्फीयर भी कहते हैं, तो बैरोस्फीयर भी आप लोग को देखने को मिलेगा, न्यूज़पेपर भी आप लोग पढ़ते हो तो कई बार जो एडिटोरियल में है, होते हैं ना, तो एडिटर एडिटोरियल में अगर कोर के बारे में कुछ बोलना चाहते हैं, होल पूरे कोर के बारे में, तो वो लोग नीफे भी लिखते हैं, वो लोग बैरोस्फीयर भी लिखते हैं। तो इसलिए आप लोग को सारी बातें अगर पता होगा ना तो कहीं से भी आप सोचोगे नहीं कि ये वर्ड कहाँ से निकल कर आ गया। फाइन, तो ये याद रखिएगा, ये क्लासिफिकेशन, जैसे आप लोग अर्थ के ऊपर की क्लासिफिकेशन लेयर का याद रखते हो ना, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere, तो उसी तरीके से आपको नीचे भी याद रखना है लिथोस्फीयर, एस्थेनोस्फीयर, मेसोस्फीयर, बैरोस्फीयर, ठीक है, बैरोस्फीयर। कैसे याद रखोगे? लिथोस्फीयर, एस्थेनोस्फीयर, मेसोस्फीयर और बैरोस्फीयर, ठीक है। आप अर्थ के ऊपर के लेयर को याद रखो, अर्थ के नीचे के भी लेयर को ऐसे ही याद रखना है। तो ये हो गया हमारा डिसकंटिन्यूटी। अब कुछ और आते हैं, यहाँ पे इसी तरीके से बताया गया है, ये कंपोजिशनल है, core mantle core, crust mantle core, और ये मैकेनिकल है, जिसमें आपको lithosphere, asthenosphere, mesosphere, outer core और इनर कोर, इस तरीके से आपको बताना है। उसके बाद आप लोग देखो कि डेंसिटी, डेंसिटी भी आप लोग से कई बार पूछ ली जाती है। तो क्रस्ट की जो डेंसिटी यानी कितना घनत्व है, तो बहुत कम है, ये आपको 2.9, अ, ये आपको ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में इसकी यूनिट होती है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रखिएगा कि 2.9 ये ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, ठीक है। उसके बाद अपर मेंटल का कितना है, तो, अ, यहाँ पे 4.4 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। लोअर मेंटल का 5.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। आउटर कोर की 12 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। इनर कोर की 3.1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। उप्स, यहाँ पे ये थोड़ी सी मिसप्रिंट है, मिसप्रिंट नहीं, ये कट ही गया है, इस तरीके से लिखा गया, तो ये आपका 13 है, ठीक है, 13.1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो थोड़ा बहुत लगभग आप लोग इसको देखिएगा कि इसकी डेंसिटी क्या है, ज़्यादा और इतना रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो बस ये रही interior of the earth crust. घूम फिर के हम लोग फर्स्ट फ्रंट पेज पे ही आ गए। तो आई होप कि आपको ये लेसन अच्छा लगा होगा। स्टार्टिंग से एंड तक जो भी जितनी भी चीज़ें आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लर्न करनी है, समझनी है, बस उतनी ही चीज़ें मैं बताई हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट लेसन में। तब तक आप ये बता सकते हैं कि पहले लेसन आपको कैसी लगी। कुछ और भी आपको सजेशंस देना है तो आप फ्री हो कमेंट करने के लिए। आपकी सजेशंस ही को मैं यहाँ पे फॉलो करती हूँ। बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट थी, इसलिए इस वीडियो को मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ। इसी तरीके से आपका इकोनॉमिक भी स्टार्ट होगा। सिर्फ मैं फिगर, मैप और इस तरीके से डायग्राम से ही बताने वाली हूँ। बाकी आपके पास बुक्स है तो आप लोग रीड कर सकते हैं, नहीं बुक्स है तो कोई बात नहीं, ठीक है। नेक्स्ट लेसन से हम लोग क्वेश्चंस भी, अ, पिक करेंगे और क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोग को बने रहना है, इस तरीके से लेसन आप लोग को पढ़नी है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप लोग डेली बेसिस में लेसन आप लोग को देखने को मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। Thank you.